Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में बात करेंगे Days and themes अगस्त दो हज़ार बाईस, दिवस और विषय थीम। ये करंट अफेयर्स रिलेटेड वीडियो है। आप बाकी के करंट अफेयर्स की वीडियो ज़रूर देखें, जो भी लास्ट सिक्स मंथ के करंट अफेयर्स के टॉपिक हैं, award, honours, appointments, index, ranking, books and authors, उन सभी वीडियोस को एक प्लेलिस्ट में डाल के अपलोड कर दिया गया, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें, days and themes August twenty twenty two. तो let's start the video. सबसे पहले बात करते हैं वर्ल्ड ब्रेस्ट फीडिंग वीक, विश्व स्तनपान सप्ताह एक से सात अगस्त तक ऑब्जर्व किया जाता है ये हर साल। इसका थीम था step up for breast feeding, educated and support. एक अगस्त को होता है मुस्लिम वुमेन्स राइट डे, यानी मुस्लिम महिला अधिकार दिवस। जो दूसरा दिवस है एक अगस्त को, वो होता है world lung cancer day. Lung cancer day एक अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। National bone and joint day ये ऑब्जर्व किया जाता है चार अगस्त को। सभी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सकता है। फिर अगला है नेशनल हैंडलूम डे, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सात अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। इसको दो हज़ार पंद्रह से मनाया जा रहा है to create awareness about the handloom industry. ये इसलिए सेलेक्ट किया गया था टू कमेमोरेट स्वदेशी मूवमेंट, जो कि सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को शुरू हुआ था स्वदेशी आंदोलन, और ये मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है नेशनल हैंडलूम डे, ये इंपॉर्टेंट है। अगला है नेशनल जैवलिन डे सात अगस्त, क्योंकि इसी दिन नीरज चोपड़ा ने गोल्ड जीता था टोक्यो ओलंपिक में, और लास्ट ईयर ही घोषणा की गई थी कि अगले वर्ष से दो हज़ार बाईस से इसे ऑब्जर्व किया जाएगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेशनल जैवलिन या फिर जैवलिन थ्रो डे सात अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। फिर बात करते हैं हिरोशिमा एंड नागासाकी दिवस। छः अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है और नौ अगस्त को नागासाकी दिवस। और दो हज़ार इस बार अठहत्तरवीं एनिवर्सरी ऑब्जर्व कर रहा है ये। जो लिटिल बॉय बॉम्ब यूरेनियम का था वो हिरोशिमा पे गिराया गया था, जापान के शहर हिरोशिमा पे, और जो फैट मैन है प्लूटोनियम बॉम्ब वो नागासाकी पे गिराया गया था नौ अगस्त को अमेरिका के द्वारा सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय। तो हिरोशिमा नागासाकी दिवस छः और नौ अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। अगला है क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन। इस बार ये हुआ था अठहत्तरवीं एनिवर्सरी थ्री अगस्त क्रांति, आठ अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है क्विट इंडिया मूवमेंट यानी भारत छोड़ो आंदोलन। अगला है वर्ल्ड इंडिजिनस पीपल डे, इसको वर्ल्ड ट्राइबल डे, आदिवासी दिवस भी कहा जाता है, विश्व आदिवासी दिवस ट्राइबल डे नौ अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। तो नौ अगस्त को ये भी है और नागासाकी दिवस भी है, ये चीज़ आप ज़रूर याद रखें। अगला है दस अगस्त को वर्ल्ड बायोफ्यूल डे यानी विश्व जैव ईंधन दिवस, जिसका थीम था biofuels towards a carbon neutral world. दूसरा जो दस अगस्त को है वो है विश्व शेर दिवस, world lion day. World lion day, tiger day कब होता है? उनतीस जुलाई को, लेकिन लायन डे कब होता है? दस अगस्त को, विश्व शेर दिवस। अगला है बारह अगस्त को वर्ल्ड एलिफेंट डे, विश्व हाथी दिवस बारह अगस्त को। और दूसरा जो है अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, इंटरनेशनल यूथ डे, इसका थीम था intergenerational solidarity creating a world for all ages. तीसरा जो था बारह अगस्त को वर्ल्ड संस्कृत डे, ये हर साल श्रावण पूर्णिमा जब एंड होता है तब ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार ये बारह अगस्त को था, पिछले साल बाईस अगस्त को था। तो वर्ल्ड संस्कृत डे हर साल चेंज होता है, ये इस बार बारह अगस्त को ऑब्जर्व किया गया। थर्टीन अगस्त को वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे यानी विश्व अंगदान दिवस ऑब्जर्व किया जाता है। और दूसरा इंटरनेशनल लेफ्ट हैंडर्स डे, ये दोनों तेरह अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। चौदह अगस्त को पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे, विभाजन के एक दिन पहले ये लास्ट ईयर ही प्राइम मिनिस्टर ने इसकी घोषणा की थी कि अब से भारत ये ऑब्जर्व करेगा हर साल चौदह अगस्त को। चौदह अगस्त पाकिस्तान की आज़ादी का दिवस होता है, लेकिन भारत के लिए partition horror remembrance day observe किया जाता है पिछले साल से ही। तो ये था चौदह अगस्त को। पंद्रह अगस्त को छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस ऑब्जर्व किया भारत ने, सेवेंटी सिक्स इंडिपेंडेंस डे पंद्रह अगस्त को। आज़ादी का अमृत महोत्सव, पिछहत्तर वर्ष पूरे किए भारत ने आज़ादी के। उन्नीस अगस्त को वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे यानी विश्व मानवतावादी दिवस ऑब्जर्व किया जाता है। दूसरा world photography day, very important, विश्व फोटोग्राफी दिवस, इसका थीम था pandemic lockdown through the lens. तो उन्नीस अगस्त को दो है मानवतावादी दिवस और फोटोग्राफी दिवस। बीस अगस्त को सद्भावना दिवस और दूसरा जो था वर्ल्ड मॉस्क्यूटो डे, विश्व मच्छर दिवस। तो बीस अगस्त को दो सद्भावना दिवस और मच्छर दिवस दोनों ऑब्जर्व किया जाता है। इक्कीस अगस्त को वर्ल्ड सीनियर सिटीजन डे यानी विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस और दूसरा international day of remembrance and tribute to victim of terrorism, ये दोनों इक्कीस अगस्त को ऑब्जर्व किए जाते हैं। अगला है वर्ल्ड एंटरप्रेन्योर्स डे यानी विश्व उद्यमी दिवस।
तो इक्कीस अगस्त को ये तीनों है, सीनियर सिटीजन डे और जो दूसरा है International Day of Remembrance and Tribute to Victim of Terrorism, मतलब आतंकवाद से जो सफ़र किए विक्टिम हुए उनके उन्हें ट्रिब्यूट करने के लिए उनकी याद में ये मनाया जाता है। और तीसरा जो है इक्कीस अगस्त को ये होता है विश्व उद्यमी दिवस यानी World Entrepreneurs Day. Sanskrit Week ये ऑब्जर्व किया जाता है उन्नीस से पच्चीस अगस्त के बीच, nineteen to twenty five August Sanskrit Week observe किया जाता है। तेईस अगस्त को International Day for the Remembrance of Slave Trade and its Abolition, गुलामी और उसके एबॉलिशन के लिए ये ऑब्जर्व किया जाता है International Day for Remembrance of Slave Trade and its Abolition तेईस अगस्त को। अक्षय ऊर्जा दिवस यानी नेशनल रिन्यूएबल एनर्जी डे बीस अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है, अक्षय ऊर्जा दिवस। अगला है वर्ल्ड वाटर वीक, विश्व जल सप्ताह तेईस से इकतीस अगस्त इस बार ऑब्जर्व किया गया, पिछले साल था इक्कीस से अट्ठाईस अगस्त, तो ये भी चेंज होता है। विश्व जल सप्ताह मनाया गया World Water Week. World Water Day कब मनाया जाता है? Please write in comment box. विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। विश्व जल सप्ताह तेईस से इकतीस अगस्त ऑब्जर्व किया जाता है। इसका थीम था Seeing the Unseen the Value of Water. अगला जो है वुमेन्स इक्वालिटी डे, नारी समानता दिवस छब्बीस अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। उनतीस अगस्त को very important National Sports Day, राष्ट्रीय खेल दिवस, मेजर ध्यानचंद जी के बर्थ एनिवर्सरी पे ये ऑब्जर्व किया जाता है, उनके नाम पे स्पोर्ट्स अवार्ड दिया जाता है, ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसका पुराना नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। और जो दूसरा है वो है परमाणु परीक्षण के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, International Day Against Nuclear Test, ये दोनों उनतीस अगस्त को ऑब्जर्व किया जाता है। तीस अगस्त को नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री डे, राष्ट्रीय लघु उद्योग दिवस तीस अगस्त को होता है। दूसरा International Day of Victims of Enforced Disappearance, International Day of Victims of Enforced Disappearance ये ऑब्जर्व किया जाता है तीस अगस्त को। और अंत में नेशनल रिमोट सेंसिंग डे, ये मैं वीडियो के शुरू में ही पूछने वाला था लेकिन मेरे ध्यान में नहीं रहा, तो ये होता है अगस्त बारह को। बारह अगस्त को National Remote Sensing Day on the birth anniversary of Vikram Sarabhai, उनके बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है रिमोट सेंसिंग डे बारह अगस्त को। और इसी बारह अगस्त को कौन सा दूसरा डे रहता है? ये रहता है एलिफेंट डे और इंटरनेशनल यूथ डे और साथ साथ संस्कृत डे इस पर था। तो ये था अगस्त का दिवस और थीम का विषय का वीडियो। आप बाकी के करंट अफेयर्स का वीडियो ज़रूर देखें प्लेलिस्ट में जाके। So thank you very much for watching the video. Thank you.